नमस्कार नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है FASTERPLUS NEWS में। जी आप सभी को पता है कि सन 2022 का चुनाव का बिगुल बज चुका है और उत्तर प्रदेश में सभी प्रत्याशी उभर कर निखर कर सामने आ चुके हैं और हमारी चुनावी भिड़ंत यात्रा जो चल रही है लगातार प्रदेश में, देश में, विधानसभा में चलती जा रही है। इसी क्रम में आज हम आ चुके हैं महाराजगंज के सदर विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत खुटहा बाजार में और हमारे साथ मौजूद हैं विश्वजीत सक्सेना जी। आइए हम बात करते हैं इनसे और चुनावी मुद्दे पे चर्चा करते हैं। बहुत बहुत स्वागत विश्वजीत जी।
जी सर नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आपका भी।
कैसे हैं?
बढ़िया है।
और तबीयत पानी कैसा है?
सब बढ़िया है एकदम।
ठंडी का माहौल कैसा है?
ठंडी का माहौल तो अच्छा ही है, बारिश का मौसम है, देख ही रहे हैं।
हाँ, अच्छा, तो विश्वजीत जी हम बात करेंगे आपसे, उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार बनने जा रही है?
उत्तर प्रदेश में तो सर सरकार आ रही है सपा की।
अच्छा, क्या है भैया, सपा की आ रही है।
हाँ।
उत्तर प्रदेश में माननीय योगी आदित्यनाथ जी तो विकास ही विकास किए हैं।
कहाँ विकास किए हैं, कहाँ आप देखे हैं विकास करना, कहाँ देखे हैं विकास,
हाँ? क्यों? आपका एम्स का मामला है, एयरपोर्ट का मामला रहा, आपके फैक्ट्री खुल गई, हाँ, शुगर मिल बन गए, ट्वेंटी फोर आवर्स बिजलियाँ मिल रही हैं, विकास ही तो विकास है।
कहाँ पे ट्वेंटी फोर आवर बिजली मिल रही है, किस जगह देखे हैं आप, किस जगह जी रहे हैं?
आपके जनपद जनपद महाराजगंज में, गोरखपुर में, कुशीनगर सभी जगह तो मिल रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है।
हाँ?
हमारे यहाँ बिजली आती है मुश्किल से बहुत देता होगा तो बारह से तेरह घंटा, चौदह घंटा, उससे ज़्यादा बिजली मिलती नहीं।
अच्छा अच्छा
दिन भर बिजली गुल रहती है।
अच्छा।
और लोग कहते हैं चौबीस घंटा बिजली, चौबीस घंटा तो हर सरकार दावा करती है, कोई सरकार नहीं चौबीस घंटे बिजली देती है।
हम्म। तो आपके अनुसार यानी कि उत्तर प्रदेश में अ, अखिलेश यादव जी की सरकार बनने जा रही है, यानी कि समाजवादी पार्टी की सरकार है।
जी जी, समाजवादी पार्टी की सरकार तो बनेगी, तय हो गया है।
हाँ। चूँकि माना जाता है कि लोग और विपक्ष पार्टी कहती है कि जब भी सरकार बनती है समाजवादी पार्टी की तो गुंडई बढ़ जाती है।
इससे ज़्यादा तो भाजपा में गुंडई थी। आपने देखा नहीं ब्लॉक प्रमुख के चुनाव में, जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव में नहीं देखा?
हाँ? हाँ, हाँ, अच्छा,
वोट तो देने ही नहीं दिया। इससे समाजवादी पार्टी में तो वोट दिया जाता था, वोट जीत के जीत को दर्शाया जाता दर्शाया जाता था, लेकिन इस पार्टी में तो वोट पड़ा ही नहीं।
हाँ,
सब सब लोग अस्त्र शस्त्र थे, प्रशासन प्रशासन वोट डलवा रहा था, प्रशासन निर्विरोध कर सबको किडनैप कर कर ले रही थी।
हाँ, अच्छा, हम्म, हम्म, हम्म,
तो ये तो आपने देखा, कहीं कहीं महिलाओं को ब्लाउज तक फाड़ दिया गया, साड़ी फाड़ दिया गया, चीर हरण करना पड़ा।
अच्छा, हाँ, हाँ,
फिर भी इसीलिए यही सरकार का मुद्दा है ना कि वो चाहती है कि सपा से ज़्यादा गुंडागर्दी हम करते हैं, और लोग तरसाते हैं किसको, दर्शाएंगे कि अखिलेश यादव की सरकार में गुंडागर्दी होती है, तो उससे ज़्यादा तो इस सरकार में है।
हाँ, हम्म, अच्छा, हम्म, मैं बात करूँगा कि क्या जादू आप लोग किए हैं कि भाजपा के सारे बड़े बड़े नेता जो हैं समाजवादी पार्टी में आ रहे हैं।
समाजवादी विचारधारा को देखते हुए जनेश्वर मिश्र के राह पे हमारी पार्टी चलती है और उन्हीं की विचारधारा पे रहते हुए सरकार को देखते हुए कि सरकार में कौन कितना ज़्यादा काम कर सकता है रोज़गार में और सड़कों पे, हर IT cell में।
हम्म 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 हम्म
आज हमारे अखिलेश यादव जी ने कहा, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा कि चौबीस बाईस लाख IT cell में बाईस, दो हज़ार बाईस में बाईस लाख IT cell के रोज़गार देंगे युवाओं को जो बेरोज़गार हैं।
हम्म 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 अच्छा।
और दुरुस्त व्यवस्था यही है कि हमारे यहाँ किसानों का उत्पीड़न बहुत ज़्यादा है।
हम्म अच्छा किस कैसा मामला किस मामले की बात कर रहे हैं?
जैसे हम लोगों का जो क्षेत्र है, ये
हम्म हम्म
हम लोगों का जो घर है, जहाँ हम लोगों की खेती बाड़ी होती है, वो जंगल से सटे हुए है।
जी। हम्म
और यहाँ पे योगी बाबा के जो सेना है, वो हम लोगों को रात भर सोने नहीं देता है।
हम्म अच्छा। हाँ।
रात भर जैसे छुट्टा पशु जिसको कहते हैं हिंदी भाषा में, छुट्टा पशु जो आवारा पशुओं में गिने जाते हैं।
सेना बोले तो क्या? अच्छा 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 हाँ। हम्म।
एक जैसे योगी बाबा हैं, उसी जी जहाँ मुँह उठाए वहाँ चल दिए, उसी तरह ये हैं। जब जिसके खेत में आया चल चर गए, जिसके खेत में आया जो मर्जी वो किए। सात चार सौ पाँच सौ पशु हैं, एक बार आएँगे कई एकड़ साफ।
व्यवस्थाएँ तो बनाई गई है माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा गौशाला बनाए गए हैं ब्लॉक में पकड़े जाते हैं।
गौशाला बनाया गया है साहब, गौशाला बनाया गया है, गौशाला बनाया गया। आज गौशाला में न्यूज़ देखिए, आप लोग पत्रकार हैं, न्यूज़ देखिए, उसमें क्या है गौशाला में कि गौशाले में व्यवस्था नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
तो हमारे यहाँ गौशाला की व्यवस्था है पर उसमें चारा नहीं है, पशुएँ मर रहे हैं, ना कोई उसमें इलाज है पशुओं का, और ले जाके उसमें झोंक देंगे कि हमने गौशाला बनवाया, हमने ये करवाया, एम्स बनवाया, हमने एयरपोर्ट बनवाया, और किसानों के ऊपर राजनीति करना है और किसानों का परेशान करना है।
हम्म अच्छा। हम्म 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 हम्म
वो तो आना तय है, दस मार्च अखिलेश आ रहे हैं।
जी जी जी।
हमारी सरकार आएगी तो सबसे पहले युवाओं को, बेरोजगारों को नौकरियाँ मिलेंगी IT cell में।
हम्म जी। जी।
उसके बाद हमारे यहाँ जो वृद्ध महिलाएँ हैं, समाजवादी पेंशन सरकार ने लागू कर दिया है अट्ठारह हज़ार रुपये प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष।
जी। जी। अच्छा। क्या हाँ।
पहले पाँच सौ था, अब पंद्रह सौ हो गया है, तो अट्ठारह हज़ार रुपये मानदेय मिलेगा।
अच्छा अच्छा।
उसके बाद पशुओं का सुदृढ़ व्यवस्था होगा कि वो फिर किसानों को परेशान ना करे, किसान आराम से अपनी ज़िंदगी, और डाई यूरिया खाद समय सही समय पे मिले, महँगा ना हो, तेल तेल महँगा ना हो।
हम्म हम्म जी।
किसानों को डीजल खरीदना पड़ता है तो आंखों से आंसू आ जाता है, खून का पसीना कमा के आदमी दो सौ रुपये, दो सौ चार रुपये मजदूरी है नरेगा की, तो कहीं भी आदमी जाता है ढाई सौ पाता है, और तेल खरीदेगा कितना, सौ रुपये लीटर, तो कितना दिन तक पानी चलाएगा।
हम्म हम्म हम्म
अगर बारिश का मौसम ना हो, भगवान मेहरबान ना रहे तो तेल और डीजल खरीद खरीद के आदमी मर जाएगा।
हम्म
और कहते हैं हमने राशन दिया मुफ़्त में, कौन आदमी बिना खाए सोता है? तो के मुद्दे पे आए तो कह रहे हैं साल भर से राशन फ्री दे रहे हैं। उसके पहले उसके पहले भी तो उनको राशन देना चाहिए।
हम्म हम्म
आखिर क्यों नहीं राशन दिए?
हम्म
क्यों श्रम श्रम कार्ड में पैसा नहीं दिए एक एक हज़ार? आज वोट भीख मांगना है लोग जनता से और आदमियों से तो एक एक हज़ार रुपया दे के वोट मांग रहे हैं।
हम्म हम्म
इसके पहले क्यों नहीं मांगे?
अच्छा।
क्यों नहीं दिए?
हम्म
भाई इसके पहले भी तो लाभान्वित आप कर सकते थे जनता को, किसानों को, बेरोजगारों को, युवाओं को।
हम्म
आज कल मैं I T T T का परीक्षा देने गया था।
जी।
कुछ लोग बताइए सरकार कितनी बड़ी नाकामयाबी। मैंने क्या किया, फॉर्म ऑनलाइन किया, पैसा आपने काट लिया, तब तो आप नहीं देखे कि मेरे पास क्या क्या है, डॉक्यूमेंट है।
हम्म
बिना डॉक्यूमेंट का कोई ऑनलाइन होता नहीं है, पहली बात।
हम्म
लेकिन सरकार की बेवकूफ़ी, प्रशासन की बेवकूफ़ी इतनी है कि ऑनलाइन कराने के बाद कहते हैं प्रचार से मोहर मरवा के आदमी इलाहाबाद है, आ गया सेंटर गोरखपुर, तो कैसे जाएगा वहाँ?
हम्म।
रिजल्ट सामने है आपके, रिजल्ट आदमी जाता है, मार्कशीट लेके।
यानी कि आपके कहने का मतलब है कि शासन प्रशासन जो है अभ्यर्थियों को परेशान करने का काम कर रही है हाँ?
एकदम परेशान कर रही है, हर क्षेत्र में परेशान कर रही है।
हम्म हम्म।
और शिक्षकों को और परेशान कर रही है, शिक्षकों पे नौकरी मांगने जा रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, लाठियाँ बरसा रही है। छब्बीस जनवरी को मेरा शुभकामना है, गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामना है देश में, प्रदेश में, ग्रामवासियों को, जिलेवासियों को। और ये वर्ष, ये त्यौहार जो है बहुत हर्षोल्लास से मनाया जाता है, लेकिन कोरोना का दौर है, स्कूलें बंद हैं, बच्चे घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं, ठंड का माहौल है, लेकिन फिर भी जहाँ तक संभव है झंडा तो ऊंचा रहेगा ही, क्योंकि भारत देश हमारा है। तो इसके उपलक्ष्य में मैं कुछ कहूँगा नहीं, क्योंकि भारत सबका है, झंडा सबका है, झंडा सब लोग ढोते हैं, आप भी ढोते हैं, हम भी ढोते हैं। और यही है कि शुभकामना है सारे लोगों को।